कल का Nifty50 और निफ्टी बैंक आज ही जान लीजिए दोस्तों। कल का Nifty50 और निफ्टी बैंक आज ही जान लीजिए दोस्तों। आप अगर intraday tech Mumbai mba vk singh के चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप ज़रूर सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल आइकन घंटी भी दबा लीजिए। कल का Nifty50 और निफ्टी बैंक आज ही जान लीजिए। Tommorow's Nifty and Nifty Bank know today. If you come first time in Intraday Tech Mumbai, then first subscribe, after back bell and icon push. चलिए दोस्तों, आपको मैं शुक्रवार को, फ्राइडे को जो Nifty50 बंद हुआ था सत्रह हज़ार छः सौ सत्तर रुपया पैंतालीस पैसा पे, Nifty50 का जो हम लोगों ने किया था कि ये सत्रह हज़ार छः सौ बीस रुपया का टारगेट था, सत्रह हज़ार छः सौ बीस रुपया तो चला गया। अगला target intraday tech Mumbai mba vk Singh का अठारह हज़ार दो सौ का है दोस्तों। और कल क्या होगा, कितना का ये बेस बनाया हुआ है, हम आपको सबसे पहले बताएंगे कि ये वेरी बुलिश है, मूविंग, मूविंग एवरेज बुलिश है और टेक्निकल इंडिकेटर भी वेरी बुलिश है, लेकिन मूविंग, मूविंग एवरेज क्रॉसओवर जो है इसका न्यूट्रल है। तो न्यूट्रल जो है पूरा डिटेल्स देखने के लिए हम आपको एक टेक्निक बताते हैं, उसको आपको पता चल जाएगा। समझ लीजिए कि मूविंग एवरेज, मूविंग एवरेज जो है seven seven percent seven star and technical indicator four star and moving average crossover two star. Moving average देखेंगे तो आपको पाँच दिन में दो सौ सत्रह हज़ार अठहत्तर से सत्रह हज़ार चार सौ छत्तीस वेरी बुलिश, सत्रह हज़ार अठहत्तर रुपया पचपन पैसा से हम लोग दो सौ डेमा देखने के बाद ये सत्रह हज़ार चार सौ छत्तीस रुपया जो है सबसे बड़ा स्ट्रॉन्ग इसका बन रहा है दोस्त। लेकिन ये मीडियम टर्म्स के लिए ट्वेंटी और फिफ्टी डेमा क्रॉसओवर देखेंगे तो बियरिश है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए five and twenty DEMA crossover bullish and long term के लिए fifty and twenty two hundred DEMA crossover bullish. अब देखिए मैं बताता हूँ आपको ये क्या करने वाला है दोस्त, कल कल क्या करने वाला है Nifty50, उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। और ये कहता क्या है वो हम आपको पहले बता दें। फर्स्ट टाइम ये बेस जो बनाया हुआ है, अब जो बेस बढ़ के आ गया सत्रह हज़ार पाँच सौ अंठानवे, मतलब सत्रह हज़ार छः सौ का बहुत ज़बरदस्त बेस बनाया हुआ है। अगर यह ज़्यादा से ज़्यादा नीचे की तरफ जाएगा तो सत्रह हज़ार चार सौ पंचानवे रुपया रेस्ट ये सपोर्ट इसका है। और दूसरा सपोर्ट है इसका है सत्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया। लेकिन ये सत्रह हज़ार दो सौ पचास भूल जाना है, क्योंकि हमें इक्कीस हज़ार रुपये तक जाना है इस साल। तो इक्कीस हज़ार जाने के लिए आपको सबसे पहले अठारह हज़ार दो सौ पार करना है। अठारह हज़ार दो सौ अगर कल मंडे को देखने को मिल गया दोस्त, तो समझ लीजिए कि शेयर मार्केट में एक तूफान आएगा और तूफान में सारे के सारे लोग माले माल हो जाएंगे। और intraday tech Mumbai M B A V K Singh का भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि Nifty50 का हंड्रेड परसेंट सौ दिन में निन्यानवे दिन, ninety nine days in hundred days, hundred percent my analysis is correct, yes correct. सत्रह हज़ार सात सौ, सत्रह हज़ार सात सौ पचहत्तर का पहला हमारा टारगेट है दोस्तों। सत्रह, सत्रह हज़ार सात सौ पचहत्तर नहीं, सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर का मेरा पहला टारगेट है। अगर सुबह सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पे सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर अगर एक्टिव होगा, अगर एक्टिव हो गया सात सौ सत्तर, सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर Nifty50, Nifty bank का बाद में अभी एनालिसिस करेंगे। सबसे पहले हम करेंगे Nifty50 का। तो Nifty50 का नौ बजकर पंद्रह मिनट से नौ बजकर पच्चीस मिनट के अंदर अगर सात हज़ार सात सौ सत्तर चला गया दोस्त, तो समझ लीजिए कि इसको अठारह हज़ार पार करने से ये फर्स्ट, फर्स्ट सेशन नहीं सेकंड सेशन कहेंगे, इसलिए कि पहला दिन ही फर्स्ट सेशन शुरू हो गया था। तो ये सेकंड सेशन में हम अठारह हज़ार दो सौ देखने को ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि Nifty50 के सत्तर परसेंट स्टॉक वेरी बुलिश है। जी दोस्त, सत्तर परसेंट मतलब कि पचास में, पचास में पैंतीस शेयर जो है ग्रीन में कल देखने को मिलेगा। और उसके बाद अगर IT sector, Nifty IT और निफ्टी एनर्जी और निफ्टी मेटल, ये दोनों को जरूर देखना है। तो देखते हैं अठारह हज़ार दो सौ का टारगेट है, कल क्या होता है, अच्छा रहेगा तो अच्छा जरूर होगा दोस्तों।